सो हे गाईज वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल न्यूजियर आइन सो आज भी मेरे पास काफ़ सारी स्टोरीज हैं सो में एक सो और वीडियो का एंट तक जरूर से देखना सो पस्टपल हम बात करते हैं एलविस यादफ के बारे में सो एलविस ने कुछ टैम पहले अपने व्लोग में बताया था कि एक बंदा उन्हें धंकी दे रहा है और 25 ला की डिमांड कर रहा है सो फैनली उस बंदे का पता लग गया है कि वो कौन है कहां पर रहता है यस गाईस हर्याना पुलिस ने उसे अरेश्ट कर लिया है और इसके ओपर हर्याना पुलिस का एक बयान भी आया है इनको वाटसेप के मादियम से धंकी बरे मैसेज बेज़ती है तो चलिए बात करते हैं बिग बॉस 17 के बारे में सो क्या कोई इस बार भी वाइल्ड कार्ट के थुरू आ सकता है जी हाँ गाईस दो कंटेस्टेंट और हैं जो इस बार भी वाइल्ड कार्ट के थुरू आएंगे इसकी पुष्टी करते हुए बिग बॉस ने ट्वीट किया जिसमें वो लिखते हैं एज रिवील्ड अर्लियर तू न्यू वाइल्ड कार्ट कंटेस्टेंट एंटरिंग दा बिग बॉस 17 हाउस ओन संडे समर्थ जुरेल एंड मानव सी मप गई वाइल्ड कार्ट एंटरिंग विधिन 2 वीक्स ओफ दा सो स्टार्ट ये दो लोग हैं जो संडे को बिग बॉस में वाइल्ड का थू एंटर करेंगे बिग बॉस बिग बॉस का सेकिंड वीक खतम होने बाला है लेकिन अभी तक एक भी टास्क नहीं हुआ जिसके ओपर बिग बॉस कहे बिग बॉस 17 to completes its second week and there is no single task yet in the show where we can see contestant, potential and abilities, this rap battle is TP बिग बॉस creatives are just focusing and relaying on kitchen drama and fighting on raceon बिग बॉस ब्रिंग सम इंटरेस्टिंग टास्क नेक्ट वीक to save this season from flop tab इट मीज बिग बॉस अगले हपते तक कोई इंटरेस्टिंग टास्क लेकर आने वाले हैं वो नहीं चाते कि season को लोग flop season के नाम से जाने So alright guys, आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like कर दो, channel को subscribe कर लो तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में, till then take care